साथियों, कल 31 अक्तुबर को राष्ट्रिय एकता दिवस है, सरदार वल्लभाई पटेल जी की जन्म जिन्ति का पुन्य आउसर है, इस दिन देश के कौने कौने में रन फर यूनिटी का आयुजन किया जाता है, ये दोड देश में एकता के सुत्र को मजबूत करती हैं, हमारे युवाओं को प्रेरित करती हैं, अब से कुछ दिन पहले ऐसी ही भावना हमारे राष्ट्रिय खेलों के दोरान भी देखी है, जुड़ेगा इंडिया तो जीतेगा इंडिया, इस थीम के साथ राष्ट्रिय खेलों ने जहां एकता का मजबूत संदेश दिया, वहीं भारत की खेल संस्कृति को भी बढ़ावा देने का काम किया है, आपको यह जानकर खुशी होगी, कि हम भारत में राष्ट्रिय खेलों का अब तक का सबसे बड़ा आयोजन था, इसमें 36 खेलों को सामिल किया गया, जिसमें साथ नई और दो स्वदेशिस परधा, योगाशन और मलखम भी शामिल रही, गोल्ड मेडल जीतने में सबसे आगे जो तीन टीम है रही, वे हैं सर्विसेज की टीम, महराष्टो और हर्याणा की टीम, इन खेलों में 6 नेशनल डेकोर्ड्स और करीब करीब, 60 नेशनल गेम्स रेकोर्ड्स भी बने, मैं पदक जितने वाले, नए रिकॉर्ड बनाने वाले, इस खेल प्रतियोगीता में हिस्सा लेने वाले, सभी खिलाडियों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, मैं इन खिलाडियों के सुनहरे भविश की कामना भी करता हूँ, साथ क्यों, मैं उन सभी लोगों की भी रदय से प्रसंसा करना चाहता हूँ, जिनोंने गुजरात में हुए राष्ट्रिय खेलों के सफल आयोजन मे अपना योगदान दिया, आपने देखा है कि गुजरात में तो राष्ट्रिय खेल नवरातरी के दवरान हुए, इन खेलों के आयोजन से पहले एक बार, तो मेरे मन में भी आया, कि इस समय तो पूरा गुजरात इन उत्सवों में जुटा होता है, तो लोग इन खेलों का आ लेकिन गुजरात के लोगों ने अपने आतिथ्य सत्कार से सभी महमानों को खुश कर दिया, अमदाबाद में नेशनल गेम्स के दोरान, जिस तरह कणा, खेल और संस्कृत्य का संगम हुआ, वह उल्ला से भर देन वारा था, खेलारी भी दिन में जहां खेल में हिसा लेते वही शाम को गर्बा और डांडिया के रंग में डूब जाते थे, उन्होंने गुजराती खाना और नवरात्री के तश्विरे भी सोचल मीडिया पर खूप शेर की, यह देखना हम सभी के लिए बहुत आनंद जायक था, आखिर कर इस तरह के खेलों से भारत की विवित संस् के बारे में भी पता चलता है, यह एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना को भी उतना ही मजबूत करते हैं,